आज देश के लिए कहते हासिक दिन है आज राम लल्ला की प्राण प्रतिष्टा होगी आज दोपैर 12 बचकर 5 मिनट से 12 बचकर 55 मिनट तक प्राण प्रतिष्टा का समहरों होगा दोपेर 12 बच कर 20 मिनट पर राम लला की प्राण प्रतिष्टा होगी राम लला की प्राण प्रतिष्टा में सिर्फ 12 घंटे बाकी है हाला कि 12 घंटे से भी अब कब का समय बचा है लेकिन इन सब के बीच में आयोध्या पूरी तरीके से तयार है आज का दिन वो एतिहासिक दिन है जिसका इंतिजार किया जा रहा तो इन सब के बीच में राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा से पहले UP के CM योगी आधितनात ने ट्वीट किया है उनका ट्वीट भी आपको बताते हैं कि आखिर उन्होंने अपने ट्वीट में क्या कुछ लिखा रिसल उनकी तरफ से ट्वीट में लिखा गया श्री आयोध्या धाम में श्री राम जन भूमी पर आज हो रही प्रभू श्री राम लल्ला के नूतन विग्रह की प्रान प्रतिष्ठा से पीडियों का संघर्ष और सध्यों का संकल्प पूर्ण हुआ इस अवसर पर युग पुरुष ब्रह्मालीन महंट दिग्विजयनाज जी महराज और राष्ट्र संत ब्रह्मालीन महंट अविद्यनाज जी महराज के प्रतिभावपूर्ण श्रधांजली है साति उन्हों ने लिखा प्रधानमंत्री जी के नेत्रुत में आज असंख्य रामभक्तों की प्रतिक्षा पूर्ण होने जा रही है संपूर्ण देश आस्था और भक्ती के सागर में डूप कर राम में हो गया है यह देखें यह ट्वीट आपको दिखा रहे है स्यम योगिया अधितनात की तरह से किया अगे जिसमें उन्होंने कहा श्रय उध्य धाम में श्री राम जन भूमी पर आज हो रही प्रभू श्री राम लल्ला के नूतन विग्रह की प्रान प्रतिष्ठा यह योगिया अधितनात का ट्वीट आपको बता रहे है प्रान प्रतिष्ठा से पीडियों का संगर्ष और सद्यों का संकल्प आखिरकार पूर्ण इस अफसर पर युग पुरुष ब्रह्मलीन महंत दिखविजयनात जी उनको याद करते हुए यहाँ पर सीम योगिया अधितनात नजर आए साति उन्होंने का राष्ट्र संत ब्रहमलीन महंत अवेध्यनात जी को भावपूर श्रधान जी यह योगिया अधितनात के तरह से ट्वीट जो है किया गया लेकिन आज आज आयोध्या जो है वो पूरी तरीके से तैयार है और योगिया अधितनात आयोध्या पहुच चुके हैं प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी आज अयोध्या पहुचेंगे सालों से इंतजार किया जा रहा था और इसी बीच बड़ी खबर आपको बता रहे देखे राम मंदिर के कपाट जो है खुल चुके हैं इंतजार किया जा रहे अब प्रान प्रतिष्टा का सुबह 10 बजे का वक के शीरा स्बेस्टा का 2